जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज की डेट में सॉल्व करने वाले हैं पिछले साल का पेपर। जी हाँ, यदि आप ITI 1st year के छात्र हैं और इस साल आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप ITI 1st year का प्रेक्टिकल का पेपर देख लीजिए, किस तरह के पेपर परीक्षा में पूछे जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो पेपर है किस चीज़ का पेपर है, तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का पेपर है प्रेक्टिकल का। और जो छात्र 1st year के हैं, मतलब कि 1st year का जो एग्जाम देने वाले हैं छात्र, उनके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसमें ध्यान रखिएगा, जो छात्र 2 ईयर का कोर्स कर रहे हैं उन्हीं के लिए, एक साल के जो छात्र कोर्स करें उनके लिए ये पेपर नहीं है, ध्यान रखिएगा 1st year का पेपर है। सबसे पहले मैं आपको कुछ यहाँ पर बेसिक जानकारी दे देता हूँ, कितने नंबर का ये आपका क्वेश्चन होता है और टोटल कितना मार्क होता है और कितना आपको समय मिलेगा। तो आप सब कुछ यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। टोटल मार्क आपको यहाँ पर दिखाया गया है 250 नंबर का आपका ये पेपर होता है और टोटल आपको समय यहाँ पर दर्शाया जा रहा है 8 घंटा आपको समय दिया जाता है। और यदि क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें तो एक क्वेश्चन इसमें आपको 50 नंबर का देखने को मिलेगा, दूसरा क्वेश्चन 100 नंबर का रहेगा और तीसरा क्वेश्चन आपको जो देखने को मिलेगा ये 100 नंबर का हो जाएगा। तो टोटल 250 नंबर का ये आपका क्वेश्चन होता है जिसको आपको करना अनिवार्य होता है। और ध्यान रखिएगा, सभी क्वेश्चन आपको करना अनिवार्य होता है, कोई एक क्वेश्चन आपको नहीं करना होता है, सभी क्वेश्चन करना अनिवार्य होता है। और यहाँ पर नोट में लिखा भी गया है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। तो चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं और हर एक क्वेश्चन को सॉल्व भी कराते हैं। तो पहला जो यहाँ पर क्वेश्चन है इसमें ध्यान से देखिए, इसमें कहा जा रहा है, थोड़ा सा ये जो पेपर है पुराना पेपर है, थोड़ा ब्लर है, फिर भी आप ध्यान से देखिएगा, जो भी यहाँ पर लिखा गया उसके अनुसार मैं आपको जानकारी दूंगा और साथ ही साथ आपको प्रयोग भी दिखाऊंगा, इसमें आप प्रयोग कैसे लिख पाएंगे। तो पहला यहाँ पर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि measure certify gravity of battery and voltage with load using appropriate instrument. यहाँ पर कहने का मतलब ये वोल्टेज विथ लोड के साथ कह रहा है, मतलब कि उपयुक्त उपकरण का जो उपयोग है उसको करके आप बैटरी के साथ वोल्टेज और विशिष्ट गुरुत्व को मापने की कहा जा रहा है। तो ये जो आपका हो गया साथियों, ये आपका ए ऑप्शन में होगा, ध्यान रखिएगा, ये आपका ए ऑप्शन में हो गया, जिसमें यहाँ पर draw the sketch of instrument to test specific gravity और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक आप उपकरण लगाएंगे उनके बारे में कहा जा रहा है, और ये वोल्टेज और विथ लोड के साथ, तो इसको आपको बनाना पड़ेगा। बैटरी और इलेक्ट्रोलाइट के साथ इसमें विशिष्ट गुरुत्व का परीक्षण करने के लिए कहा जा रहा है। अब इसमें यह आपका जो प्रयोग हो जाएगा ये एक प्रयोग होगा। अब इसमें ए नंबर, बी और सी दिया गया है। तो बी नंबर में ये कहा जा रहा है कि राइट द रिक्वायर्ड टूल्स, मतलब कि आपको इस प्रयोग करने में किस किस टूल्स की आवश्यकता हो रही है उसको आपको लिखना पड़ेगा। तो उसको भी आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा किस किस सामग्री का आप उपयोग कर रहे हैं।
इस प्रयोग को करने में। और सी नंबर में कहा जा रहा है कि test specific gravity of battery and voltage with load using. कहने का मतलब यहाँ पर यह है साथियों, इसमें कहा जा रहा है कि उपयुक्त उपकरण का उपयोग करके लोड के साथ बैटरी और वोल्टेज के विशिष्ट गुरुत्व की परीक्षण करें। तो चलिए इसका आपको बताते हैं कैसे आप लिख पाएंगे। तो मैं इसका आंसर यहाँ पर लेकर आया हूँ आपके लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर उद्देश्य हेडिंग दागना है और उसमें लिखना है शुष्क सेल को जोड़कर विशेष वोल्टेज और धारा उत्पन्न करना, जिसमें आपको परिचय में यहाँ पर लिखना है, इसके थोड़े से बारे में आपको जानकारी दे देना है, जैसे कि वोल्टेज और धारा प्राप्त करने के लिए सेल को विभिन्न प्रकार से जोड़ा जाता है। एक से अधिक सेलों को श्रेणी क्रम में समांतर क्रम में संयोजित उनका समूहन कहलाता है। ये आपका हो जाएगा परिचय में। अब यहाँ पर नीचे आएंगे तो इसमें आप किस किस सामग्री का उपयोग कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। इसमें लिखा गया आवश्यक उपकरण या आप आवश्यक सामग्री भी लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या लिखना चाहते हैं। तो इतना लिखने के बाद आपको जिस जिस सामग्री का उपयोग कर, कर रहे हैं आप प्रयोग करते समय उन सभी चीज़ों को आपको क्रम वाइज लिखना है, जैसे कि शुष्क सेल का या आपको एमीटर का इसमें जरूरत पड़ेगा, वोल्ट मीटर का जरूरत पड़ेगा, वायर का जरूरत पड़ेगा और डीसी सप्लाई का जरूरत पड़ेगा। तो ये सभी जो चीज़ें आपकी हो जाती है इसमें आपको सामग्री में देखने को मिल जाती है। अब इसके बाद अगला हेडिंग आपको दागना है सुरक्षा सावधानियां, या आप निर्देश भी हेडिंग दाग सकते हैं, या इंग्लिश में भी आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा, अन्यथा आप छोड़ दीजिएगा। तो सावधानियों में आपको क्या लिखना है, सावधानियां में आपको पहला सावधानी में ये लिखना है सभी सेल को जांच कर परिपथ बनाएं। दूसरे नंबर में संयोजन ढीले नहीं होने दें, क्योंकि ऐसा होने पर सेल में संयुक्त सॉरी उपयुक्त धारा प्रवाहित नहीं हो पाएगी। तीसरे में आपको लिखना है अधिक मान की विद्युत धारा अथवा अधिक समय तक विद्युत धारा प्राप्त करने के लिए सेलों को समांतर क्रम में संयोजित करें। ये जो आपका हो जाएगा साथियों सुरक्षा सावधानियां में हो जाएगा। इसके बाद अगला हेडिंग आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देखिए कार्यविधि, मतलब कि आप इस प्रयोग को कैसे किए वो सभी चीजें को आपको यहाँ पर क्रम वाइज लिखना है एक सिस्टमेटिक ढंग से। तो यहाँ पर आपको पहले लिखना है कि सेल को श्रेणी क्रम में जोड़ते समय एक सेल का ऋण सिरा दूसरे सेल के धन सिरे तथा दूसरे सेल का ऋण सिरा तीसरे सेल के धन सिरे से आप संयोजित करेंगे। इसके बाद यहाँ पर दूसरा है सेलों को इस प्रकार जोड़े कि कुल वोल्टेज नीचे दिए गए समीकरण के दर्शाया जाए, या आप अपने अनुसार लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फिगर आप जहां बनाना चाहें। और ये जो आपका है सीरीज का कुछ इस प्रकार बनेगा, जिसमें आपको इसका सूत्र भी लिख देना है, V बराबर V one plus V two plus V three. इसके बाद आप यहाँ पर देखिए समांतर क्रम में आप कैसे किए, समांतर क्रम में भी आपको लिखना है और समांतर क्रम में जोड़ने का कुल यहाँ पर वोल्टेज जो यहाँ पर आप कैसे प्राप्त करेंगे वो चीज़ भी आपको लिखना है। और इतना लिखने के बाद आपने इस प्रयोग को किया तो उसका रिजल्ट क्या निकल के आया ये चीज़ आपको लिखना है। और ये आपकी जो होगी इस प्रयोग की लास्ट हेडिंग रहेगी, जिसमें आपको लिखना है विशेष वोल्टता और धारा प्राप्ति हेतु सेलों को श्रेणी और समांतर का संयोजन का सफल अध्ययन किया या सफल प्रयोग किया आप लिख सकते हैं। ये जो आपका हो जाएगा कितने नंबर का हो जाएगा साथियों, तो 50 नंबर में आपका ए बी सी तीनों आपका हो गया, जो कि आप इसको क्रमवाइज इसी में आपने कंप्लीट कर दिया, ये आपका 50 नंबर मिल जाएगा। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन कहा जा रहा है, measure the power of in three phase current using two watt meter method U F U P F load के साथ यहाँ पर कहा जा रहा है, जिसमें कहा जा रहा है इसमें सर्किट बनाने के लिए, सर्किट डायग्राम बनाने के लिए, और तीसरे में कहा जा रहा है कि राइट द रिक्वायर्ड टूल्स, जो कि जिस जिस टूल्स की इसमें आवश्यकता हो रही है वो सभी टूल्स को आपको लिखना है। और सी नंबर में कहा जा रहा है कि measure the power in three phase circuit using two watt meter method and यहाँ पर लिखा गया है, इसमें ध्यान से देखिए कुछ अलग अलग लिखा गया है और इसमें थोड़ा सा ब्लर है, थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, लेकिन आप यहाँ पर इतने से पकड़ सकते हैं कि इसमें पूछा क्या जा रहा है। Three phase circuit using two watt meter method के अनुसार इसमें एक आ, जो कि कैलकुलेट करने की बात करें पावर को, तो आप इसको कैसे इसमें प्रयोग कर पाएंगे, तो चलिए इसको भी आपको दिखा देते हैं कैसे इसका यहाँ पर प्रयोग आपको लिखना है। तो ये देखिए आपको दूसरा प्रयोग में कुछ इस प्रकार का लिखना है। सबसे पहले परिचय आपको हेडिंग दागना है और इसमें आपको लिखना है वाट मीटर किसी भी विद्युत परिपथ में शक्ति अर्थात वोल्टेज ज्ञात करने के लिए प्रयोग होता है और वाट मीटर मापन यंत्र डायनामोमीटर प्रकार, प्रेरण प्रकार का एवं डिजिटल प्रकार के होते हैं, जिनका उपयोग परिपथ की आवश्यकता के अनुरूप करते हैं। ये आपका हो जाएगा परिचय हेडिंग में। इसके बाद आवश्यक सामग्री आपको हेडिंग दागना है और उसमें आपको लिखना है 200 सौ एम एम कम्बिनेशन प्लायर इसमें प्रयोग करेंगे ये, और इसमें साथ में प्लायर भी आपका होगा और इंस्टॉलेशन जो आपका टेप होता है, जो आप प्रयोग करते हैं साधारण आप जो घर में प्रयोग करते हैं टेप का, वो टेप आपका रहेगा। उसके बाद वाट मीटर रहेगा, संयोजन लीड्स रहेगी। ये आपका जो हो जाएगा आवश्यक उपकरण और सामग्री में आपको इतना लिखना पड़ेगा। इसके बाद अगला जो हेडिंग आप यहाँ पर करेंगे, सुरक्षा सावधानियां और निर्देश। तो सुरक्षा सावधानियां और निर्देश में आपको यहाँ पर लिखना है पहले हेडिंग में कलेक्शन कर, क, कैसे करें, जो इसका कलेक्शन होगा वो आप कैसे करने चाहिए और अन्यथा परिणाम जो आपका होना चाहिए वो प्रभावित हो सकता है। मतलब कि जो कनेक्शन होंगे वो सही ढंग से और कसे हुए होने चाहिए, बिल्कुल भी आपका ढीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो जाती है कि शॉर्ट सर्किट देखने को मिलता है। तो जो कनेक्शन होने चाहिए बिल्कुल यहाँ पे ढीले नहीं होने चाहिए। दूसरी चीज, रीडिंग सावधानी पूर्वक से त्रुटिपूर्ण रीडिंग परिणाम के साथ प्रभावित होगी, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद आप कार्यविधि हेडिंग दागेंगे। कार्यविधि में आप कैसे इसको सारे प्रयोग किए या आप इसको कार्य सिद्धांत भी लिख सकते हैं, तो उसमें आपको सारी चीज़ों को क्रम वाइज लिखना होता है कि आपने कौन सा प्रयोग किस तरह किया और प्रयोग करते समय आपने सबसे पहले क्या किया, वो सभी चीज़ें आपको क्रम वाइज यहाँ पर लिखना पड़ता है। और यहाँ पर डिजिटल वाट मीटर का आप यहाँ पर चित्र बना दीजिएगा, वैसे काफ़ी ईजी है, सभी लोग बना देंगे।
इसके बाद आपको अगला हेडिंग यहाँ पर फिल करना पड़ेगा परिणाम का, अर्थात रिजल्ट का, मतलब कि आप इस प्रयोग करते समय या आपने जो इसका प्रयोग किया उसका रिजल्ट क्या निकल के आया। तो ये जो आपका हो जाएगा साथियों 100 नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। कितने नंबर का? 100 नंबर का, जो कि आप यहाँ पर क्वेश्चन में देख भी सकते हैं, जो कि इसमें साफ तौर पे लिखा गया ये जो क्वेश्चन है आपका 100 नंबर का क्वेश्चन है। अब साथियों यहाँ पर तीसरे नंबर पे देखिए, तीसरे नंबर पे यहाँ पर क्या कहा जा रहा है क्वेश्चन में, तीसरे में यहाँ पर क्या कहा जा रहा है इसको आप समझिए और इसके बाद इसका जो है आपको यहाँ पर प्रयोग में लिखना पड़ेगा कि इसमें क्या कहा जा रहा है। तो इसमें यहाँ पर कहा जा रहा है वेरीफाई एच टी और एल टी, हाई टेंशन और लो टेंशन की बात करें, जो कि टर्मिनल्स और सिंगल फेज ट्रांसफार्मर एंड और circulated transformation ratio by watt meter method के अनुसार। कहने का मतलब ये है साथियों, इसमें कहा जा रहा है कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर में एच टी और एल टी टर्मिनलों को सत्यापित करें और परिवर्तन अनुपात की गणना करें, जिसमें यहाँ पर पहले कहा जा रहा है कि draw the circuit to verify H T और L T. Very very important question है साथियों। कहने का मतलब इसमें यह कहा जा रहा है कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर के एच टी और एल टी टर्मिनल को सत्यापित करें और पता लगाएं कि सर्किट बनाएं। पता लगाकर इसको आपको सर्किट बनाना है और सही डायग्राम से आपको यहाँ पर इसको बनाना पड़ेगा। जिसमें बी नंबर पे कहा जा रहा है कि राइट द रिक्वायर्ड टूल्स, मतलब इसको प्रयोग करते समय आप किस किस टूल्स का उपयोग करें, ये सभी चीज़ें आपको लिखना है। और सी नंबर में कहा जाए कि वेरीफाई एच टी और terminals of single phase transformer and circulate transformation transformation ratio by volt meter method. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर के H T L T terminal को सत्यापित करने के लिए कहा जा रहा है और साथ में रूपांतरण अनुपात की गणना करने के लिए भी कहा जा रहा है, जो कि वाट मीटर विधि के द्वारा। तो आप इसको कैसे कर पाएंगे, चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं। तो आप नीचे आ जाइए, यहाँ पर आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए, जो कि मैंने इसको पहले ही कवर कर रखा है ताकि आपको बताने में कोई भी दिक्कत नहीं हो। सबसे पहले आपको उद्देश्य हेडिंग दागना है, या आप इसमें यहाँ पर उद्देश्य हेडिंग दागेंगे, जो क्वेश्चन में कहा जा रहा है सी सात तौर पे आप उसी को लिख दीजिएगा, बिल्कुल शॉर्ट में छोटा में लिखिएगा कि दो एकल फेज ट्रांसफार्मरों को समांतर क्रम में लगाकर प्रचालित करना है। और इसके बाद परिचय में इसके बारे में थोड़ी सी बहुत आप जानकारी लिख दीजिएगा, जिस जिस आप इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करें सभी चीज़ों को लेकर इसको यहाँ पर प्रयोग करें और इसमें इस तरह प्रयोग किया जाता है, ये आपका परिचय में हो जाएगा। आवश्यक उपकरण में आप यहाँ पर लिखेंगे आप किस किस यहाँ पर उपकरण का उपयोग करें, इसको बनाने में प्रयोग करने में आप किस किस सामग्री का उपयोग करें, ये सभी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। इसके बाद सुरक्षा सावधानियों में आप लिखेंगे आप किन किन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप इस प्रयोग को किए, किस चीज़ से खतरा है, किस चीज़ से आपको यहाँ पर सावधानी बरतनी चाहिए, ये आपका सुरक्षा सावधानी में हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला हेडिंग पड़ेगा कार्यविधि, ये आप सिद्धांत भी कह सकते हैं। तो इसमें आपको यहाँ पर किस तरह आपने पहले किया, सेकेंड नंबर पे आपने क्या क्या किया, ये सभी चीज़ें आपको क्रम वाइज लिखना पड़ता है। और साथ में यहाँ पर समांतर क्रम में इसका प्राइमरी आपको दिखाना पड़ेगा और सप्लाई कहाँ से है और यहाँ पर लैंप लोड क्या है, ये सभी चीज़ें आपको फिगर के अनुसार बनाना पड़ेगा। और इसके बाद लास्ट जो आपका हेडिंग बनेगा वो परिणाम रिजल्ट आपका आएगा, कि आपने इसका प्रयोग किया, आपके पास क्या या आपके सामने क्या इसका रिजल्ट देखने को मिला, क्या ये सफल परीक्षण हो पाया या नहीं हो पाया है। तो ये चीज़ें लिखकर आपको खत्म कर देना है और ये आपका जो पेपर हो जाएगा ये खत्म हो जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपका जो पेपर था पिछले साल का पेपर था और ऐसे पेपर मैंने बहुत बहुत सारे सॉल्व किए हैं जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।